हेलो एवरीवन, नमस्ते, good morning, welcome back to my another vlog. आप सभी को स्वागत करती हूँ मैं आज के डेली रूटीन ब्लॉग में और मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस अभी सुबह सुबह उठ के देखा, मतलब सुबह मतलब अभी जस्ट मैं उठ के ही आई हूँ बिस्तर से और इतना बारिश इतना बारिश रात भर में तो पता नहीं कितना बारिश हो चुका है। और मैं अभी क्या सोच रही हूँ कि इस साल का जितना भी बारिश हो आ, आ, आना चाहिए ना, सब इसी महीने में आके ख़त्म हो चुका है। अभी बाद में आएगा नहीं आएगा पता नहीं। तो यहाँ पे देखिए नया फूल खिला हुआ है, लेकिन क्या करे अभी बारिश के वजह से इसका सारा मुँह नीचे है, ऊपर होना चाहिए नीचे है। पता नहीं इस बारिश के चक्कर में गाइस कितना फूल कितना पौधे मर चुके हैं और पता नहीं कहाँ कहाँ फ्लड आ चुका होगा। इतना बारिश अभी आसाम में तो क्या ही बताऊँ। उसके बाद फिर यहाँ पे मैं ब्रश कर रही थी और ब्रश करते करते मेरी आदत है कि मतलब चारों तरफ घूमना और जितना भी पॉट वगैरह है सारा पॉट में जितना भी घास वगैरह है सारा निकालना। उसके बाद कहीं पौधे गिर गए अगर उठाना है उठा दूँ, ये सब करती हूँ। क्योंकि ना ब्रश करते टाइम जो जो नज़र नहीं आता ना वो भी नज़र आ जाता है, क्योंकि बाकी टाइम तो कुछ टाइम भी नहीं मिलता और वो देखने का मन भी नहीं करता। तो बस यहाँ पे जितने भी पॉट वगैरह है उसमें जितना घास वगैरह है सारा मैं निकाल के साफ़ कर रही हूँ और बाद में टाइम भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे जितना भी था वो मैंने साफ़ कर लिया है और जाके सीधा मैं अभी पानी पिया। उसके बाद अभी मैं चाय पी रही हूँ। तो गाइस अभी मायके आके ना मेरा चाय का एक आदत हो गई है कि चाय पीते टाइम ना मुझे गुड़ चाहिए ही चाहिए, क्योंकि ना जब मैं ससुराल में चाय पीती थी ना तो बिना शक्कर के चाय पीती थी तो पी जाती थी, लेकिन अभी आदत बन चुका है कि मुझे अभी गुड़ चाहिए चाय के साथ। तो यहाँ पे मैं चाय पीते पीते बातें कर रही थी मम्मी के साथ और थोड़ा सा थंबनेल के लिए फ़ोटो वगैरह भी खींच रही थी। उसके बाद फिर अभी चाय पीने के बाद सीधा गई अपने रूम में, क्योंकि रूम भी मुझे मिलाकर रखना है अच्छे से साफ करके, क्योंकि कल का कपड़ा सारा मैंने सुखाया था अंदर ही रूम में, क्योंकि बाहर तो बारिश है सुखाने की जगह नहीं है, तो ड्राई करके मैंने अंदर ही सुखा दिया था। तो अभी सारा फोल्ड करके रखना पड़ेगा ना, तो इसीलिए मेरे जितना भी कपड़े वगैरह है सारा फोल्ड करके रख दिया। जो फास्ट का जो साड़ी वगैरह गमछा वगैरह है सारा मैंने फोल्ड करके रख दिया है। उसके बाद फिर मैंने जो बेड है उसमें पिलो वगैरह भी अच्छे से रख दिया, जो ब्लैंकेट है वो भी मैं फोल्ड करके रख दूंगी, क्योंकि दिन भर तो ऐसे नहीं छोड़ सकती, क्योंकि मुझे ना रूम ऐसा गंदा लगता है ना जहाँ तहाँ कपड़ा वगैरह हो, तो इसीलिए मैंने सारा साफ़ कर दिया। उसके बाद लगाने आई मैं झाड़ू, झाड़ू लगाने आ गई हूँ अंदर। और यहाँ का अभी ना ज़्यादा काम नहीं है बारिश के वजह से, बस घर का ही एक दो काम होता है। और अभी धूप देगा ना तो बहुत काम होगा, क्योंकि घर साफ सफाई फिर पर्दे वगैरह कपड़े वगैरह सारा धोना पड़ेगा, इसीलिए। तो बस अभी झाड़ू वगैरह मैंने अंदर जितना भी है साफ सफाई कर लिया है। उसके बाद फिर मैं बाहर चली गई साफ सफाई करने। और आप सबको तो पता ही है मैं बाहर तो झाड़ू लगाती हूँ, क्योंकि तुलसी के पौधे की वजह से हम लोग को झाड़ू लगाना पड़ता है। और जितना भी आंधी तूफान बारिश आ जाए, लेकिन अगर साफ सुथरा घर रहे ना तो अच्छा लगता है। और जिस दिन साफ सुथरा घर ना रहो ना तो उस दिन पता नहीं बिन बुलाए मेहमान कहाँ से आ जाते हैं, इसीलिए मुझे तो हमेशा ही घर साफ सफाई करके रखती हूँ। और यहाँ से मैंने भैया के साथ बातें कर रही थी और यहाँ पे मैं झाड़ू भी लगा रही हूँ। तो आप सबको लग रहा होगा कि हाथ दिखा दिखा कर पता नहीं किससे बात कर रही है, तो मैं भैया से बात कर रही थी। और और यहाँ पे मैं झाड़ू भी लगा रही थी क्योंकि अभी साफ़ सफ़ाई तो करना पड़ेगा। उसके बाद फिर मैं चली गई हूँ पॉट में मतलब ये फूल लगाने के लिए। ये फूल हम लोगों ने, आप लोगों को पता होगा जब मैं छोटे पापा को हॉस्पिटल देखने गई थी ना, तब हम मेरे और मम्मी ने लेके आए थे। ये है कालांजू, ये येलो कलर का है। तो इसका जो पॉट है ना वो छोटा था, इसमें ना फैल नहीं रहा था, बड़ा नहीं हो रहा था, तो मैंने सोचा इसको बड़े से पॉट में लगा दूँगी। उसके बाद ज़्यादा फैलेगा भी और ज़्यादा खिलेगा भी। तो यहाँ पे मिट्टी और मैंने थोड़ा सा गोबर लेके अच्छे से उसको मिक्स करके यहाँ पे मैंने अच्छे से भर दिया मिट्टी और देखती हूँ कितना फैलता है और कितना फूलता है। तो यहाँ पे जितना भी मिट्टी वगैरह था वो सब आ, मैं अच्छे से साफ़ कर रही हूँ और उसके बाद मैं आप सबको दिखा रही हूँ कि देखिए मैंने लगा दिया है। और यहाँ पे अभी मैं नहा धो के आ चुकी हूँ और अभी मेरा जो डेली स्किन केयर रूटीन है वो तो आप सबको पता है, मुझे बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। तो आप लोगों ने मुझे एक चीज़ पूछा था, एक दो सब्सक्राइबर ने, कि आप रात में कौन सा क्रीम यूज़ करते हो और फेस वॉश कौन सा यूज़ करते हो। तो मैं रात में कुछ क्रीम नहीं यूज़ करती, मैं सीरम यूज़ करती हूँ। उसके बाद मामा अर्थ का जो उपटन वाला फेस वॉश है वो यूज़ करती हूँ। उसके बाद फिर मैं चली गई हूँ मम्मी को देखने क्या करे, तो मम्मी यहाँ पे ब्रेकफास्ट बना रहे थे। तो आज ब्रेकफास्ट में था बैगन और आलू की सब्जी। तो मुझे और बैगन और आलू की सब्जी बहुत पसंद है और बाकी क्या क्या है मैं आप सबको बाद में दिखाऊंगी। तो यहाँ पे बाहर थोड़ा थोड़ा धूप निकल चुका है गाइस। आज सुबह इतना बारिश हुआ था लेकिन अभी थोड़ा सा धूप दिखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे मम्मी मुझे बोले थे कि थोड़ा सा धूप निकला है, जितना भी कपड़ा है दो तीन दिन का वो सारा धो दो, मैं ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। तो अभी मैं हाथ से तो धोऊंगी नहीं, तो मैंने डाल दिया है मशीन में। अभी घूम रहा है घूम रहा है घूम घूम के खुद ब खुद धुल जाएगा, लेकिन अभी इसको कौन देखते रहेगा, पहले पेट पूजा कर लेते। गाइस इतना भूख लगी है, सुबह सुबह इतना भूख लगती है। और आज तो मम्मी ने मेरा फेवरेट चीज़ बनाया है, वो है ऑमलेट। मुझे रोटी और ऑमलेट दे दो गाइस, मुझे कुछ नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं। और किस किस को रोटी और ऑमलेट पसंद है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे मम्मी तो स्टार्ट भी हो चुके हैं, तो अभी मैं खाऊंगी रोटी और ऑमलेट, मुझे इतना अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हम लोग कुछ बातें भी कर रहे थे, बातें क्या कर रहे थे, हम लोग कुछ डिसीजन ले रहे थे, मतलब डिसाइड कर रहे थे कि हम आज कहीं जाने वाले थे, जाएंगे या नहीं जाएंगे, क्योंकि बारिश भी होने वाला है, एक तरफ धूप देने वाला है, एक तरफ बारिश जैसा बादल भी है। तो फिर हम लोगों ने डिसाइड करते करते ये डिसीजन दिया है कि आज हम नहीं जाएंगे, हम कल जाते हैं, कुछ भी हो कल चले जाएंगे, बारिश हो आंधी तूफान हो कुछ भी आए लेकिन कल चले जाएंगे बोल के फिर हम लोगों ने यहाँ पे ब्रेकफास्ट कर लिया है। उसके बाद फिर मैं चेंज करने गई कपड़े, अभी तो चेंज हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। तो अभी मैं जा रही हूँ मिर्ची तोड़ने के लिए कपड़ा चेंज कर कर। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि अभी डिसीजन दिया था कहीं जाने के लिए, अभी कहीं जा रहे। अगर हम लोग का डिसीजन हुआ कि हम नहीं जाएंगे तो अभी घर में तो बैठ नहीं सकते, कुछ काम करना पड़ेगा, क्योंकि मिर्ची इतना बड़ा बड़ा हो गया है, मार्केट भेजना पड़ेगा। और बड़ी मम्मी देखिए सुबह सुबह, मतलब सुबह क्या ग्यारह बजने वाले हैं, तो आगे है तोड़ने के लिए। तो बड़ी मम्मी के साथ अभी हमको भी लगना पड़ेगा क्योंकि अकेले उनको तो इतना बड़ा, इतना खेत सारा तो नहीं तोड़ सकते ना तो इसीलिए मैंने सोचा आलस करके अच्छा है, आलस ना करके मैं चली जाऊँ मिर्ची तोड़ने के लिए। मम्मी और बड़ी मम्मी को थोड़ा सा हेल्प कर दूँगी और ज़्यादा आलस करने से वजह से ना मैं सोच रही थी कि ससुराल जाके पता नहीं मेरा क्या हालत होगा, इतना आलसी इतना आलसी हो गई हूँ, मेरा आदत ना बिगड़ जाए। तो फिर मैंने खुद ब खुद सोचा कि नहीं गाइस अभी तो नहीं, मुझे जाना है, मुझे मिर्ची तोड़ना है, मुझे आलस नहीं करनी है। तो यहाँ पे मैंने बड़ी मम्मी और मम्मी के साथ थोड़ा सा हेल्प कर दिया और हम लोगों ने गाइस दिन भर दिन भर एक बजे तक हम लोगों ने मिर्ची तोड़ा और अभी मेरा हालत देखिए, इतना कमर दर्द, इतना मतलब प्यास लग रही है ना, इतना गर्मी हो रही है क्योंकि धूप ऐसे दिया है, उसके बाद अभी आ गई हूँ। और तो अभी मैं आप सबको दिखाती हूँ कि हमने कितना सारा मिर्ची तोड़ा है गाइस, ये देखिए कितना सारा। और मेरे पैर का हालत देखिए, इसको देखकर ना मैं तो चौंक ही गई हूँ क्योंकि ना जो आ, मिर्ची का खेत है उसमें इतना मिट्टी, इतना कीचड़, इतना फिसलन और इतना घास हो चुका था ना बारिश के वजह से, तो मेरे तो पैर की हालत ही कुछ ही हो गई। उसके बाद मैंने धो धा कर चेंज कर कर अभी मैं जा रही हूँ मेरी Chachi ke ghar, क्योंकि Chachi ke ghar मुझे lunch के लिए invite किया है, तो इसीलिए मैं वहाँ पर lunch करने जा रही थी। लेकिन मुझे वहाँ जाके पता चला कि मेहमान भी आने वाले, तो मेहमान भी आएंगे, मुझे lunch में भी invite किया है तो अच्छा ही है। उसके बाद मेरे चाचा के लड़के को बोली थी कि तेरा तो एचएस का रिजल्ट नहीं दे रहा है और तू बिजी है फ़ोन में। उसके बाद भी मेरे चाचा जी ने बोला कि आजा थोड़ा सा आ, मतलब जो lunch का मेनू है वो भी दिखा दो, क्योंकि चाची ने इतने प्यार से बनाया है। तो ये देखिए आज मैं आज था बीन्स आलू की सब्जी और बेबी पोटैटो फ्राई, उसके बाद था दाल, उसके बाद था ये है चावल, उसके बाद फिर ये है चिकन। लेकिन मैंने सोचा मैं तो चिकन नहीं खाती, तो फिर मेरे लिए क्या है, तो यहाँ पे देखिए फिश है, इसका कड़ी बनाएंगे। उसके बाद फिर यहाँ पे सलाद में था खीरा, उसके बाद काले चना और पुदीने की चटनी, इतना टेस्टी होती है गाइस। उसके बाद नींबू प्याज और फिर आ, फिश तो दिखा दिया था। और ये है पापड़ और गाइस घर में बनाया हुआ दही, लेकिन मैं दही और चिकन नहीं खाती, लेकिन कोई बात नहीं, बाकी चीज़ तो खा ही सकती हूँ, है ना। तो चलिए हम लोग अभी वेट कर रहे थे मेहमान का, तो वेट करते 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 आ गए हैं मेहमान। तो अभी आप सबको भी तो दिखाना पड़ेगा ना मेहमान कौन आने वाले हैं, और आप लोग देखने के लिए तो एक्साइटेड भी हो चुके होंगे। लेकिन रुकिए गाइस, थोड़ा सा सब्र करिए क्योंकि गाड़ी भी तो अंदर आना पड़ेगा, फिर वहाँ से उतरेंगे मेहमान, उसके बाद ही तो आप सबको दिखाऊंगी ना। तो आ गया है गाड़ी और गाड़ी से निकल गए हैं मेहमान, और मेहमान है मेरे चाची के मम्मी पापा और भाई वगैरह। तो ये सारे मेरे मामा हैं। तो वो लोग आते ही हम लोगों ने रेडी किया खाना, क्योंकि इतना देर हो चुका था, तीन बज चुका था, उन लोगों को खाना भी नहीं दिया था। तो अभी सबसे पहले छोटे से स्टार्ट करती हूँ। ये है मेरे मामा का लड़का, वो खाना खा रहा है। उसके बाद बड़े, ये सारे मेरे मामा हैं। और ये लोग गए थे, कहाँ गए थे मैं आप सबको बता देती हूँ। ये लोग गए थे पेंगरी, जहाँ पे हम लोग गए थे ना मेरी चाची के बहन के जेठ जी गुजर गए थे, डेथ हो गया था, वहीं जाके आए हैं तो ये लोग को इतना भूख लगी थी। तो इन लोगों को जल्दी जल्दी हम लोगों ने खाना दे दिया है और यहाँ पे दो बच्चा पार्टी और ये है मेरी चाची की मम्मी जी। तो वो भी खाना खा रहे थे यहीं पे। तो उन लोगों ने खाना खाया, खाना खाने के बाद अभी वो लोग निकल ही रहे हैं और यहाँ पे चाचा ने सबके लिए थोड़ा थोड़ा सब्ज़ी भेज दिया है क्योंकि घर में इतना सारा सब्ज़ी लगाया है, खेत में तो भेजना तो पड़ेगा ही। तो यहाँ पे सारे लोग जा रहे घर जाने के लिए निकल रहे। तो फिर बातें तो निकल, निकलती है जितना भी घर के अंदर बातें करो, लेकिन जब गाड़ी के अंदर घुसने का टाइम आता है ना, तभी भी बातें निकलती है। तो जैसे ही ये लोग निकल निकल गए जाने के लिए तो यहाँ पे देखिए मेरे चाची के पापा जी फिर से लग गए हैं बातें करने के लिए। तो फाइनली ये लोग चढ़ ही चुके हैं। गाड़ी में जाने के लिए और उसके बाद ये लोग मुझे बोले थे, तुम वीडियो करो, हम बाय बाय बोलते हैं। तो ये देखिए, ये लोग बाय बाय बोल रहे हैं। तो उसके बाद ये लोग चले गए हैं और अभी हम करेंगे लंच क्योंकि इतना भूख लगी है और ये सारे हमारे घर के ही लोग हैं, क्या ही बताऊँ। उसके बाद सीधा गई लंच करने के लिए। गाइस, इतना पेट में चूहे दौड़े थे और मेनू तो क्या बताऊँ, सब कुछ बता ही दिया था। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने बस फ़िश करी बनाने नहीं दिया क्योंकि इतनी भूख लगी है, कब बनेगी। उसके बाद भी फिर हम लोगों ने खाया खाना। खाना खाने के बाद मैं और मम्मी आ गए थे छोटे पापा के घर क्योंकि मम्मी को राशन लेना था थोड़ा सा और ये मेरे छोटे पापा छोटे पापा का गोल ब्लडर ऑपरेशन हुआ था, आप सबको पता है, लेकिन अभी हट्टा कट्टा होकर आज छुट्टी दे दिया है हॉस्पिटल से और घर सामने के अंकल आए थे, उनके साथ बातें कर रहे, अभी तो बहुत ठीक हो गए हैं। तो यहाँ पे मम्मी ले रहे राशन और ये है मेरे भैया और हम लोगों ने राशन लेने के बाद चले गए हैं मेरे फ्रेंड के घर, क्योंकि मम्मी ने बोला था कि चलो जाके आते हैं, क्योंकि बहुत दिन हो गया गए नहीं हो कभी कभी जाना पड़ता चाहिए। तो जाते ही हमको दिखा फूल गाय जब घर किसी के घर जाओ और ये फूल दिखता है ना इतना सुंदर सुंदर बहुत ही अच्छा लगता है। तो फिर यहाँ पे बैठ के बातें कर रहे थे और ये है मेरी फ्रेंड की मम्मी और ये है मेरी फ्रेंड। तो मैंने छुपके से वीडियो बना ली क्योंकि वो लोग बातें कर रहे थे, डिस्टर्ब क्यों करना। उसके बाद फिर हम लोग घर जाने के लिए निकल गए, लेकिन ये देखिए मम्मी को फूल मांगना ही है क्योंकि कहीं पे जाए अगर घर में जो फूल नहीं हो और दूसरे के घर में दिखाई देना तो वो लेकर ही आते हैं। तो फिर यहाँ पे छोटे पापा के घर आ गए थे और आते ही हम लोगों ने देखा कि मेरी भाभी भी, दो भाभी भी आ चुके आए हैं यहाँ पे छोटे पापा को देखने के लिए। तो यहाँ पे चाय वाय पी रहे, लेकिन हम लोगों ने नहीं पिया क्योंकि हम लोगों ने पी के आए थे फ्रेंड के घर और मम्मी को घर आते आते फिर बीच में रुकना था क्योंकि चाची के घर पड़ता है और यहाँ पे ना आए वो तो हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पे आके थोड़ी देर बैठे और उसके बाद फिर हम लोग यहाँ से निकलने ही वाले थे तो फिर मम्मी को याद आया फूल, क्योंकि मम्मी जहाँ भी जाए फूल का याद तो आता ही है। तो परेशान हो चुकी हूँ मैं क्योंकि घर के चारों तरफ़ तो फूल ही फूल है, पता नहीं कहाँ कहाँ लगाएँगे। तो फिर फाइनली अभी हम घर जाने के लिए निकल ही गए तो हम घर पहुँच चुके हैं गाइस और इतनी गर्मी लग रही है, बहुत गर्मी है। तो गाइस आज का ब्लॉग आप सबको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट और प्लीज़ subscribe कर दीजिएगा। तो आज का ब्लॉग थोड़ा सा लेट हो गया, उसके लिए सॉरी और एंड तक देखने के लिए thank you so much guys. So आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।